Good morning students. I Chetna Gupta from Government Senior Secondary School Ugala welcome you all to the biology class. Students आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो क्लास इलेवेंथ का चैप्टर फिफ्टींथ है जिसका नाम है प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। तो स्टार्ट करते हैं हम अपना टॉपिक। सबसे पहले जो टॉपिक्स हम इस चैप्टर में कवर करेंगे वो हैं introduction to growth and development, growth और डेवलपमेंट क्या होती है, प्लांट ग्रोथ किसे कहते हैं, प्लांट ग्रोथ के अलग-अलग फेजेस कौन से हैं, ग्रोथ रेट्स की कौन-कौन सी टाइप्स हैं और प्लांट को ग्रो करने के लिए कौन-कौन सी कंडीशंस की ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले what is growth? Growth is a characteristic feature of all living organisms. देखो, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल, हर एक ऑर्गेनिज्म का एक यूनिक फीचर है कि वो टाइम के साथ क्या करता है, ग्रो करता है। तो growth can be defined as an irreversible and permanent increase in size. दो वर्ड्स हैं यहाँ पे, इरिवर्सिबल जिसे हम वापस नहीं कर सकते, और परमानेंट मतलब जो चेंज होगा वो टेम्परेरी नहीं होगा। अब जो साइज में इंक्रीज हुआ है वो कोई ऑर्गन हो सकता है, किसी ऑर्गन का पार्ट हो सकता है, या फिर एक इंडिविजुअल सेल की भी क्या हो सकती है, ग्रोथ हो सकती है। Growth is accompanied by metabolic processes, both catabolic and anabolic, that occur at the expense of energy. Growth जो है उसमें किसी चीज़ का ब्रेकडाउन भी हो रहा है, that is catabolic process, और कोई चीज़ बन भी रही है, that is anabolic process. कुछ भी होने के लिए हमें किसकी रिक्वायरमेंट होती है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। देखो, ये एक आपको इमेज नज़र आ रही है, इसमें एक छोटा प्लांट है, हमने उसको मिनरल्स दिए, वाटर दिया, कार्बन डाइऑक्साइड दी, सनलाइट मिली, तो प्लांट की क्या हुई, ग्रोथ हुई। करेक्ट प्रोसेस कौन सा कहलाता है ये, photosynthesis. Now what is development? It refers to sum of all the changes that an organism undergoes through its life cycle. अब जब एक ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ होनी है तो उसमें कुछ डेवलपमेंट भी होगा। तो हम यदि प्लांट की बात करें, एक सीड से शुरू करते हैं तो सीड जो है वो जर्मिनेट होगा, ग्रो करेगा, मैच्योर होगा। मैच्योर मीन्स अब वो रिप्रोड्यूस कर सकता है, फ्लावरिंग होगी, उसमें फूल आएँगे, और अल्टीमेटली क्या हो जाएगी, उसकी डेथ हो जाएगी, जिसे हम क्या कहते हैं, सेनेसेंस कहते हैं। तो डेवलपमेंट का जो प्रोसेस है वो दो प्रोसेसेस इन्वॉल्व हैं उसमें, one is growth and second is differentiation. Growth हमें पता लग गया किसी भी ऑर्गन के, उसके पार्ट के या सेल के साइज में, लेंथ में, वेट में कुछ भी इंक्रीज होना, वो ग्रोथ है। और डिफरेंशिएशन क्या है, जब सेल्स जो हैं वो एक पर्टिकुलर फंक्शन परफॉर्म करने के लिए क्या हो जाते हैं, स्पेशलाइज्ड हो जाते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, डिफरेंशिएशन।
Next, what is plant growth? देखो, कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है वो किससे बनता है? जाइगोट। जाइगोट क्या है? बेसिकली फर्टिलाइज्ड एग। जब पोलन ग्रेन और एग फ्यूज हो जाएँगे तो हमारे पास जो रिजल्टिंग जो सेल बनता है that is known as zygote. तो जाइगोट ही है जो किसमें चेंज हो जाता है, एक मैच्योर प्लांट में चेंज हो जाता है, जिससे क्या बनती हैं? Roots, leaves, branches, flowers, fruits and seeds. Correct. और अल्टीमेटली क्या हो जाती है, हर एक ऑर्गेनिज्म का फेट क्या है कि वो इवेंचुअली क्या हो जाएगा, डाई हो जाएगा। वही प्लांट्स के साथ होता है। Plant growth continues throughout their life due to presence of meristems. अब एक वर्ड आया मेरिस्टेम। मेरिस्टेम वर्ड जहाँ पे भी आए उसका मतलब क्या है कि यहाँ पे जो सेल्स होंगे वो उनमें क्या कैपेसिटी है कि वो कंटिन्यूअसली क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। प्लांट्स जो हैं वो पूरा लाइफ टाइम ग्रो कर सकते हैं, किसकी वजह से? मेरिस्टेम्स की वजह से। The growth where new cells are added to plant body by the activity of meristem is called the open form of growth. अब क्या हो रहा है, ऐसी ग्रोथ जिसमें प्लांट में कहीं पे भी नए सेल्स क्या होते जा रहे हैं, एड ऑन होते जा रहे हैं, ऐसी ग्रोथ को क्या बोला जाता है, ओपन फॉर्म ऑफ ग्रोथ। अब जो प्लांट की ग्रोथ है उसे हम दो पार्ट्स में क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। First is primary growth and second is secondary growth. Primary growth में क्या होगा, प्लांट की लेंथ इंक्रीज होगी। कैसे इंक्रीज होगी? रूट के एपेक्स पे और शूट के एपेक्स, एपेक्स मतलब सिरा, जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स हैं वो क्या होंगे, डिवाइड होंगे और प्लांट की लेंथ को क्या करते जाएँगे, इंक्रीज करते जाएँगे। It causes elongation of the parts along their axis. Second type की जो ग्रोथ है that is secondary growth. Secondary में क्या होगा, प्लांट की ग्रोथ होगी sideways. It occurs due to lateral meristems, vascular cambium and cork cambium. इससे क्या होता है, this causes increase in girth of the organs. Girth मतलब चौड़ाई या ब्रेड्थ बोलते हो जिसे आप, वो क्या होगी, प्लांट की इंक्रीज होगी ड्यू टू सेकेंडरी ग्रोथ। आप देखिए, आपको पिक्चर में नजर आ रहा है shoot apical meristem and root apical meristem. ये क्या करेंगे, बेसिकली प्राइमरी ग्रोथ, प्लांट की लेंथ को इंक्रीज करने का काम करेंगे। वास्कुलर कैम्बियम है, दोनों में प्रेजेंट है, शूट में भी और रूट में भी, करेक्ट। ये क्या करेंगे, प्लांट की गर्थ को या डायमीटर को इंक्रीज करने में हेल्प करेंगे। तो शूट अपाइकल मेरिस्टेम और root apical meristem primary growth के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। वास्कुलर कैम्बियम रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, सेकेंडरी ग्रोथ के लिए।
अब हमने ये तो पढ़ लिया कि ग्रोथ क्या है, कैसे हो रही है, लेकिन हम कैसे मेजर करेंगे प्लांट की ग्रोथ को। अब ग्रोथ को सेलुलर लेवल पे मेजर करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि एक सेल में क्या है, प्रोटोप्लाज्म का अमाउंट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो प्रोटोप्लाज्म कितना बढ़ा उसको हम डायरेक्टली तो मेजर कर नहीं सकते, इसीलिए हम बहुत सारे फैक्टर्स इंक्लूड करते हैं किसको मेजर करने के लिए, प्लांट की ग्रोथ को मेजर करने के लिए। तो सबसे पहला पॉइंट है increase in fresh weight. Correct, आपने एक छोटा पौधा लगाया गमले में, सपोज जब आपने लगाया तो उसका वेट था 500 ग्राम्स, थोड़े दिन बाद आपने उसका वेट चेक किया तो उसका वेट क्या हो गया है, 1 केजी। तो ये इंक्रीज जो है वो किसमें हुआ है, उसके फ्रेश वेट में, जिसमें आप वाटर के कंटेंट का वेट भी इंक्लूड कर रहे हैं। Next is increase in dry weight. Dry weight without moisture कितना प्लांट का वेट इंक्रीज हुआ है। Third is increase in length और एरिया। प्लांट की लंबाई या उसने जो एरिया कवर किया हुआ था उसमें कितना इंक्रीज हुआ है। And next is increase in cell number. तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिनसे हम प्लांट ग्रोथ को मेजर कर सकते हैं। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। सेल नंबर के बेसिस पे a maize root apical meristem can give rise to 17,500 new cells per hour. एक घंटे में मेज का जो पौधा है उसकी सिर्फ रूट एपेक्स 17,500 सेल्स बना सकती है। सेकेंड एग्जाम्पल, सेल साइज के बेसिस पे जो वाटरमेलन होता है, तरबूज होता है, वो कितनी जल्दी इंक्रीज हो सकते हैं, 3,50,000 टाइम्स जो है वो इंक्रीज हो सकते हैं साइज में। नेक्स्ट लेंथ का एग्जाम्पल दिया उन्होंने, ग्रोथ ऑफ पोलन ट्यूब। जब पोलन ग्रेन को किसके पास पहुँचना है, हमारे एग के पास पहुँचना है। सरफेस एरिया में किसका एग्जाम्पल लिया हमने, growth in a dorsiventral leaf. Dorsiventral means leaf की दोनों साइड्स की बात हो रही है, dorsal as well as ventral. Growth is measured by auxanometer. Normally हमें कोई भी चीज मापनी हो, मेजर करनी हो, तो उसके लिए हमें किसी एक डिवाइस की जरूरत पड़ती है। तो जो प्लांट ग्रोथ है उसको मापने के लिए जो डिवाइस हम यूज करते हैं उसे क्या कहा जाता है, ऑक्सैनोमीटर। देखो डायग्राम आपको नजर आ रहा है एक ऑक्सैनोमीटर का, एक पुली है, एक पॉइंटर है, इसे आर्क ऑक्सैनोमीटर भी कहते हैं। नीचे वेट है जो लेंथ को, वेट को चेक करने में क्या करता है, हमारी हेल्प करता है।
नेक्स्ट आता है हमारे पास phases of plant growth. Plant growth के बेसिकली हमारे पास कितने फेजेस होते हैं? थ्री फेजेस हैं। तो सबसे पहला आता है हमारे पास मेरिस्टेमेटिक फेज, इसे हम फॉर्मेटिव फेज भी बोलते हैं। पहले भी हमने डिस्कस किया मेरिस्टेमेटिक वर्ड का क्या मतलब है, जहाँ पे सेल्स क्या हो रहे हैं, कंटिन्यूअसली डिवाइड हो रहे हैं, वही root apex and shoot apex. It occurs in meristem means at root apex and shoot apex. Cells in this region are rich in protoplasm and have a large nuclei, क्योंकि सेल्स कंटिन्यूअसली डिवाइड हो रहे हैं, करेक्ट। तो जो सेल्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा क्या होगा, प्रोटोप्लाज्म होगा और न्यूक्लियस भी बड़े साइज का होगा ताकि वो ज़्यादा एनर्जी क्या कर सके, प्रोवाइड कर सके। सेल वॉल्स आर प्राइमरी. अब यहाँ पे जो सेल्स हैं उनकी सेल वॉल ज़्यादा डिफरेंशिएटेड नहीं है, थिन है और किसकी बनी हुई है, सेल्यूलोज की बनी हुई है और उनमें आपस में बहुत ज़्यादा प्लाज्मोडेस्माटल कनेक्शंस बने हैं। प्लाज्मोडेस्माटल कनेक्शंस मींस ब्रिजेस बने हुए हैं अलग-अलग सेल्स को जो क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं। तो ये सब किसके फीचर्स हैं, मेरिस्टेमेटिक फेज के। नेक्स्ट फेज आता है जो प्लांट ग्रोथ का, वो होता है इलोंगेशन फेज। अब नाम से ही आपको पता लग रहा है, इलोंगेशन मीन्स लंबाई बढ़ेगी। जैसे जहाँ पे मेरिस्टेमेटिक सेल्स खत्म होंगे वहाँ पे क्या शुरू होगा हमारा elongation phase. It occurs in cells just next to the meristematic zone. Cells have increased vacuolation. अब यहाँ पे जो सेल्स हैं उनमें बड़े वैक्यूल्स हैं, साइज भी उनका बड़ा है और सेल वॉल में भी अब क्या होनी शुरू हो गई है, डिपोजिशन होनी शुरू हो गई है। लास्ट फेज जो आता है प्लांट ग्रोथ का, दैट इज मैच्योरेशन फेज। अब मेरिस्टेमेटिक से थोड़ा पीछे हटे तो इलोंगेशन हुआ, इलोंगेशन से थोड़ा सा पीछे हटेंगे तो क्या आएगा हमारा maturation phase. It occurs in cells further away from the apex. The cells attain maximal size in terms of wall thickenings and protoplasmic modifications. अब यहाँ पे जो सेल्स हैं उनमें जितनी थिकनिंग होनी थी सब हो गई है, साइज उनका मैक्सिमम हो गया है और प्रोटोप्लाज्म में जो भी मॉडिफिकेशन होना था वो भी हो गया। तो ये तीनों फेजेस के फीचर्स थे। मेरिस्टेमेटिक फेज जिसे हम फॉर्मेटिव फेज भी बोल रहे हैं, elongation phase and third one is maturation phase. See, आपको एक पिक्चर नजर आ रही है, एक सीड था, उसमें से रूट एंड शूट ने ग्रो होना शुरू किया। सबसे नीचे चल रहा है हमारा फॉर्मेटिव फेज, लेंथ इंक्रीज होगी वहाँ से। फॉर्मेटिव फेज को हम क्या कह रहे हैं, मेरिस्टेमेटिक फेज। उसके ऊपर आ रहा है हमारा इलोंगेशन फेज, जहाँ से प्लांट की लेंथ क्या होगी, इंक्रीज होगी। और सबसे ऊपर क्या आता है हमारा मैच्योरेशन फेज। यहाँ पे सेल्स क्या हो चुके हैं, कंप्लीटली डिफरेंशिएट हो चुके हैं। अब उन्हें डिवीजन से कोई लेना देना नहीं है, उन्हें लेंथ से कोई लेना देना नहीं है, वो सिर्फ अपना पर्टिकुलर फंक्शन क्या करेंगे, परफॉर्म करेंगे।
नेक्स्ट आता है हमारे पास ग्रोथ रेट्स। ग्रोथ रेट का मतलब अभी तक हमने पढ़ा प्लांट ग्रोथ क्या है, अलग-अलग फेजेस क्या हैं। हम कई बार नॉर्मली देखते हैं कुछ प्लांट्स बहुत जल्दी इंक्रीज हो जाते हैं साइज में और कुछ प्लांट्स जो हैं उनकी ग्रोथ जो है वो कम होती है टाइम के साथ। तो इसको हम किससे मेजर करते हैं? ग्रोथ रेट से मेजर करते हैं। क्या है growth rate? It is the increased growth per unit time. Time के साथ कितना ग्रो हुआ कोई particular plant, that is known as growth rate. अब ग्रोथ रेट भी दो टाइप की हो सकती है, first is rhythmic and second one is geometric. तो सबसे पहले देखते हैं what is rhythmic growth. क्या होगा इसमें? माइटोटिक सेल डिवीजन हो रहा था, अब एक सेल जो है वो कंटिन्यूअसली क्या करता जाएगा, डिवाइड करता जाएगा, और जो दूसरा सेल होगा वो डिफरेंशिएट होता जाएगा। डिफरेंशिएट मींस एक पर्टिकुलर फंक्शन अटेन करता जाएगा और मैच्योर होता जाएगा। समझ में आया आपको? On plotting length of organ against time, तो इसका यदि हम एक ग्राफ प्लॉट करते हैं, क्या एग्जाम्पल लिया हमने कि एक पर्टिकुलर ऑर्गन की लेंथ, मान लो हम रूट की लेंथ की बात करें, टाइम के साथ उसको प्लॉट कर रहे हैं, तो हमें लीनियर कर्व मिलता है। लीनियर मतलब टाइम के साथ लेंथ क्या होगी, इंक्रीज होगी। सी आपको नजर आ रहा है ग्राफ, एल नॉट या एल जीरो क्या है, लेंथ थी रूट की जीरो टाइम पे, फिर बढ़ती गई टाइम के साथ, और आपको येलो लाइन में नजर आ रहा है कि जो लेंथ है वो टाइम के साथ इंक्रीज होती जा रही है। यदि हम रिथमेटिक ग्राफ का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देखें तो length at time t is equal to length at time zero plus R T. R T क्या है? Elongation of root per unit time. Second type of growth is geometric growth. Geometric में क्या होगा, हमें पता है कि प्लांट जो है स्टार्टिंग में उसकी ग्रोथ क्या होती है, स्लो होती है, तो इस फेज को बोला जाता है लैग फेज। फिर एकदम से ग्रोथ जो है वो इंक्रीज होगी, उसे हम बोलेंगे लॉग फेज या एक्सपोनेंशियल फेज। यहाँ पे दोनों डॉटर सेल्स जो हैं वो माइटोटिक डिवीजन की एबिलिटी को क्या करके रखते हैं, रिटेन करके रखते हैं। अभी हमने अरिथमेटिक ग्रोथ में क्या पढ़ा था, एक सेल सिर्फ माइटोसिस कर रहा है, बाकी क्या होते जा रहे हैं, डिफरेंशिएट होते जा रहे हैं। यहाँ पे सारे सेल्स में क्या हो रही है, माइटोसिस हो रही है। अब अगर सारे सेल्स में माइटोसिस होती रहेगी तो ग्रोथ इंक्रीज होती रहेगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। एक टाइम के बाद हमें पता लग जाता है कि प्लांट जो है वो अब ग्रो नहीं हो रहा। ऐसा कब होगा, जब न्यूट्रिएंट की सप्लाई क्या हो जाएगी, लिमिटेड हो जाएगी। तो limited nutrient supply slows down the growth leading to stationary phase. अब थर्ड फेज जो आया हमारा ज्योमेट्रिक ग्रोथ में, that is stationary phase. तीन फेजेस पढ़े हमने, लैग फेज, जिसमें ग्रोथ स्टार्ट हुई लेकिन स्लो थी, फिर एकदम से ग्रोथ इंक्रीज हुई थी जिस फ़ेज़ में, that is log phase, और जहाँ पे फिर से ग्रोथ रुक गई due to limited nutrient supply, that is known as stationary phase. तो अरिथमेटिक ग्रोथ में हमें लीनियर कर्व मिल रहा था, लेकिन ज्योमेट्रिक ग्रोथ में हमें क्या मिलेगा, एक सिग्मॉइड कर्व मिलेगा। आप कर्व देखिए, हमने ग्रोथ को प्लॉट किया है टाइम के साथ। Initial phase is lag phase, जहाँ पे प्लांट धीरे धीरे ग्रो कर रहा है, फिर एकदम से ग्रोथ इंक्रीज हुई, that is exponential phase और लॉग फ़ेज़। फिर last phase of diminishing growth. Diminish क्यों हुई ग्रोथ? क्योंकि न्यूट्रिएंट सप्लाई क्या हो गई, लिमिटेड हो गई, तो वो फ़ेज़ कौन सा हो जाता है, स्टेशनरी फ़ेज़। दोनों में यदि हम डिफरेंस देखें, अरिथमेटिक ग्रोथ रेट में देखिए जो ऑरेंज कलर का सेल है वो सिर्फ एक सेल जो है वो क्या कर रहा है, कंटिन्यूसली डिवाइड कर रहा है थ्रू माइटोसिस। बॉडी सेल जो पर्पल कलर में आपको नजर आ रहा है वो क्या होता जा रहा है, डिफरेंशिएट होता जा रहा है। ये है हमारी arithmetic growth. Geometric growth rate में आप देखो दो सेल्स थे, दो से फिर चार हो गए, चार से आठ हो गए, सारे सेल्स जो हैं वो क्या करते जा रहे हैं, माइटोसिस करते जा रहे हैं। इसमें सभी सेल्स की एबिलिटी है टू डिवाइड। अब ग्रोथ रेट को मेजर करने के लिए हमारे पास दो और मेथड्स हैं। One is absolute growth rate and another is relative growth rate. Measurement and comparison of total growth per unit time. Absolute growth rate क्या है? हमने मेजर किया और कंपेयर किया किसको, टोटल ग्रोथ को टाइम के साथ, वो क्या हुई हमारी absolute growth rate. Growth of given living system per unit time expressed on a common basis. एक पर्टिकुलर लिविंग सिस्टम की ग्रोथ को हमने टाइम के साथ एक्सप्रेस किया तो उसे हमने क्या बोला, रिलेटिव ग्रोथ रेट। कंपेयर किया हमने किसी और लिविंग सिस्टम के साथ तो कॉमन बेसिस पे जो ग्रोथ हुई वो क्या बन जाती है हमारी रिलेटिव ग्रोथ रेट। आपको डायग्राम में दो लीव्स नजर आ रहे हैं। First one is absolute growth and second one is relative growth. Next आता है हमारे पास प्लांट के लिए कौन-कौन सी कंडीशंस एसेंशियल हैं ताकि वो अच्छे से क्या कर सके, ग्रो कर सके। ये तो हम सिक्स क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। हमें वाटर चाहिए, करेक्ट, हमें क्या चाहिए, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है, न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट है, और हमें मिनरल्स चाहिए अलग अलग टाइप्स के, हमें टेम्परेचर करेक्ट होना चाहिए। तो ये सब कंडीशंस क्या होती हैं ग्रोथ के लिए एसेंशियल होती हैं। तो सबसे पहले देखते हैं वाटर क्या काम करता है। It helps to maintain turgidity of plant cells. Plant cells की जो शेप है वो प्रॉपरली मेंटेन रहे, करेक्ट, उनमें वाटर का बैलेंस मेंटेन रहे, ऑस्मोटिक प्रेशर मेंटेन रहे, ये सब कौन ध्यान रखता है? वाटर रखता है, ताकि growth of plants by providing medium for enzymatic activities. और वाटर क्या कर रहा है, जितनी भी प्लांट ग्रोथ में रिएक्शंस होनी है तो एंजाइमेटिक एक्टिविटीज के लिए मीडियम प्रोवाइड करता है। Next is oxygen. Oxygen भी रिक्वायर्ड है प्लांट्स को, although they are releasing oxygen, लेकिन उनको खुद भी ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। किस लिए? For releasing metabolic energy essential for growth. Third essential requirement for growth is nutrients. Macro और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स प्लांट्स के लिए ज़रूरी हैं ताकि वो प्रोटोप्लाज्म को सिंथेसाइज कर सकें और यूज कर सकें उन्हें as a source of energy. Macro nutrients means जिनकी रिक्वायरमेंट ज़्यादा क्वांटिटी में होती है हमें, और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मीन्स जिनकी रिक्वायरमेंट कम क्वांटिटी में होती है। नेक्स्ट कंडीशन इज टेम्परेचर। हर एक प्लांट की ऑप्टिमम टेम्परेचर रेंज होती है फॉर इट्स ग्रोथ। आप लोग ज्योग्राफी में भी पढ़ते हैं और साइंस में भी पढ़ते हैं, रबी सीजन की क्रॉप्स अलग हैं, ठीक है। तो इस तरह वो किस पे डिपेंड कर रहा है, टेम्परेचर पे या वाटर रिक्वायरमेंट पे या लाइट की रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। आप घर पे भी देखते होंगे कुछ पॉटेड प्लांट्स होते हैं जो कई बारी वो गर्मी में बहुत अच्छे से फ्लरिश कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही सर्दी आती है तो वो क्या हो जाते हैं, सूखना शुरू हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो उनकी टेम्परेचर रेंज थी जिसमें वो अच्छे से ग्रो कर सकते थे वो क्या हो चुकी है, फ्लक्चुएट हो जाती है। तो any deviation from this temperature leads to the death of organism. Last requirement, light and gravity. Correct, gravity अच्छी होगी तो रूट्स की ग्रोथ अच्छी होगी, प्लांट की इलोंगेशन अच्छी होगी, और लाइट प्रॉपर मिलेगी तो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस बहुत अच्छे से होगा और शूट की भी ग्रोथ अच्छी होगी। नीचे इमेज में देखिए आप, न्यूट्रिएंट्स में तीन बेसिक न्यूट्रिएंट्स दिखाए हैं, नाइट्रोजन, मैग्नीशियम एंड कैल्शियम, जो हमें सॉइल से मिलते हैं। वाटर भी कहाँ से एब्जॉर्ब कर रहा है प्लांट, सॉइल से। सन, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, ये सब चीज़ें हमें कहाँ से मिल रही हैं, हमारे एटमॉस्फेयर से मिल रही हैं। तो ये फाइव सिक्स कंडीशंस हैं जो प्लांट ग्रोथ के लिए एसेंशियल होती हैं। अब दो टर्म्स आ जाती हैं हमारे पास, that is quiescence and dormancy. हमने अभी तक पढ़ा कि प्लांट ग्रोथ क्या है, प्लांट कैसे ग्रो कर रहा है, उसके लिए कौन-कौन सी कंडीशंस चाहिए, प्लांट के ग्रोथ रेट को हम कैसे मेजर कर सकते हैं, करेक्ट। लेकिन कई बार क्या होता है, प्लांट की ग्रोथ रुक जाती है, तो उसके लिए बहुत सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अब वो फैक्टर्स प्लांट के इंटरनल भी हो सकते हैं और एक्सटर्नल भी हो सकते हैं।
When plant growth is suspended due to exogenously controlled factors, जब प्लांट की ग्रोथ रुक गई है किसकी वजह से? एनवायरमेंटल फैक्टर्स की वजह से। एक्सोजीनसली कंट्रोल्ड फैक्टर्स मींस बाहर वाले फैक्टर्स की वजह से, सनलाइट प्रॉपर नहीं मिली, टेम्परेचर जो चाहिए था वो नहीं मिला, वाटर की रिक्वायरमेंट जो थी वो कंप्लीट नहीं हो पाई, तो उस वजह से प्लांट की ग्रोथ क्या हो गई, रुक गई। तो इसे हम क्या बोलते हैं, क्विसेंस बोलते हैं। When plant growth is suspended due to endogenously controlled factors, अब प्लांट की ग्रोथ रुकी लेकिन एक्सटर्नल फैक्टर्स तो सारे सही थे फिर भी रुक गई। हार्मोनल चेंजेस हुए कुछ प्लांट्स में। आपको पता है प्लांट भी क्या होते हैं, प्लांट्स में भी हार्मोन्स होते हैं, ऑक्सिन है, साइटोकाइनिन है, जिबरेलिन है, एब्सिसिक एसिड है। ये सब हार्मोन्स क्या कर रहे हैं, प्लांट की ग्रोथ को कंट्रोल कर रहे हैं। इनमें कुछ भी चेंज हुआ तो प्लांट की ग्रोथ क्या हो सकती है, रुक सकती है। तो उस कंडीशन में प्लांट की ग्रोथ सस्पेंड हुई है जो, तब उसे क्या टर्म दी जाती है, डोरमेंसी टर्म दी जाती है। तो ये डिफरेंस है किसमें, क्वेसेंस में और डोरमेंसी में। तो आज के लेक्चर में हमने ये सब डिस्कस किया, what is plant growth, how plant growth is measured, what are the factors that control plant growth, conditions required for plant growth and how plant growth is suspended. अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे कि एक्सोजीनसली और एंडोजीनसली कंट्रोल्ड फैक्टर्स जो हैं वो इंडिविजुअली कैसे इम्पैक्ट करते हैं प्लांट ग्रोथ को। I hope आपको लेक्चर समझ आया होगा। Thank you so much.